इंसियार डेली के नॉइडा में बिल्डिंग कंस्रक्शन का भरमार लगा हुआ है लोग बिना कुछ ज्यादा जांच परक किये धडले से उची उची बिल्डिंगों में फ्लैट भी रहे थे इसमें जो होने थे हो भी रहे थे आए दिन सुनने में आने लगे थे कि इमारते ताश के पत्तों की तरह गिर रही है ऐसे ही एक बहुत बड़ी बिल्डिंग पर्ल टावर थी उसी बिल्डिंग के एक फ्लैट में रहती थी एक टीचर सोमना एक हादसा हो ही गया रात में सबके सोते में पर्ल टावर तोट कर जमीन पर बिखर गई बहुत से लोगों की मौत हो गई सोमना की जान भी मकान के मलवे में दब कर चली गई जानती हूँ मेरी मौत हो गई है लेकिन अभी मैं देवलोक नहीं जाऊंगी जिन लोगों के कारण ये इमारत गिरी और इतने लोगों की जाने गई उन लोगों से बदला लेने तक मैं चुड़ैल ही बने रहूंगी तब से सोमना टीचर चुड़ैल बनी घूम रही है सबसे पहले वो आई उस एजेंट के ओफिस में जिसने उसे ये फ्लैट बेचा था क्यों मिस्टर बगेजा पहचान रहे हो मुझे आप तो पल्ल टावर में रहती थी भगवान का लाग लाग शुकर है कि आप सही सलामत है मैं जिन्दा नहीं हूँ बगेजा अरे आप तो मेरे साथ मजा करने लगी मेरे सामने ही तो आप जिन्दा खड़ी है और कहती हैं जिन्दा नहीं है अच्छा मजा कर लेती हैं आप प्यान से देख बगेजा मैं जिन्दा नहीं हूँ पल्ल टावर के मलवे में दब कर मेरी भी जान चली गई है मैं सोमना चुड़ेल हूँ अब बगेजा के हाथ पाओं फूलने लगे थे मैंने कुछ नहीं किया है वो तो चंदमन ने पूरी बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन किया है और वो भी घटिया इमारती सामान से तो ने सब जानते हुए भी लोगों को जहासे में रखकर फ्लैट बिक्वाए है ज्यादा कमिशन के लालच में तेरी तो मौत होनी ही है चुड़ेल बहार आई और दोनों हातों से बगेजा के घर को हिला दिया बगेजा का घर चरमरा कर धा गया और बगेजा उसमें दबकर मर गया अब चुड़ेल जा रही थी चन्दमल बिल्डर के पास जिसने पर्ल टावर को बनाया था चन्दमल डेली के दुआरका में अपनी एक नई बंती बिल्डिंग में था चुड़ेल सूंगते सूंगते वहां पहुँच गई मिस्टर चन्दमल आप है जी हाँ आपको कोई फ्लैक लेना है क्या इस बंती बिल्डिंग में तो मेरे एजेंट से बात कर सकती है आप वो तो मैं कर लोगी लेकिन खुद देखने आई थी कि बिल्डिंग कितनी मजबूती से बन रही है चन्दमल ने घमन से कहा मेरी बनाई बिल्डिंग सबसे मजबूत होती है लेना है लो नहीं तो अपना रास्ता देखो तो तेरी पर्ल टावर गिरी कैसे तैकी कात में पता चला सबसे घाटिया इमारती समान उसमें डाले गए थे चन्दमल ने ब्राकर सहमते हुए बोला आप कौन है? मैं उसी पर्ल टावर में रहती थी उसके गिरने से बैदधकर मर गई अब चुड़ैन हूँ मुझे मत मारो मैं अब ये धोके का काम कभी नहीं करूँगा तुझे तो मरना ही है चन्दमल नहीं तो तूप दस गुनर ज्यादा मुनाफ़े के लिए कमजोर बिल्डिंग बनाता रहेगा और लोगों की जाने जाती रहेंगी ये कहकर चुड़ैन ने बिल्डिंग के एक बेको जोर का धक्का दिया बिल्डिंग भूक कम की तरह डोलती हुई गिर गई और उसी में चन्दमल दब कर मर गया अब बचा रहे गया वो सरकारी इंजिनियर जो बिल्डर से नोटों की गड़े ले लेकर गैर कानूनी कंस्ट्रक्शन को पास कराता रहा लोगों की जान की परवा किये बिना उसी दिन सरकारी चीफ इंजिनियर मिस्टर सकसेना अपनी कार ड्राइव करता हुआ एक केदार के पास जा रहा था अपने ग्रूस की मोटी रकम लेने मोटी रकम मिलने की खुशी में वो मस्त गाड़ी ड्राइव कर रहा था तबी पीछे की सीट से आवाज आई पैसो के लिए कितनी पेतो भी गाड़ी भी तीरे नहीं चला पा रहा है कौन? कौन है पीछे? कहते हुए उसने गाड़ी रोग दी देखा पीछे एक औरत बैठी हुई थी आप मेरी गाड़ी में कैसे आ गई? मैंने तो आपको लिफ्ट नहीं दिया था चुड़ेल को कैसे लिफ्ट दे सकता है? वो तो खोद आ जाती है गाड़ी के अंदर सकसेना लड़ खड़ाती जुबान में बोला आप चुड़ेल है? हाँ, तुने बिल्डर से गुस में मूटी रकम लेकर गटिया समान से बने परल टावर बिल्डिंग को पास कर दी वो गिर गई तो मैं दबकर मर के चुड़ेल बन गई मैं हूँ सोमना चुड़ेल सकसेना ने कार मोडी और तेजी से भागा लेकिन एक ट्रक में टकर मार दी और सकसेना उस एक्सिड़ेंट में मर गया सोमना चुड़ेल अब देव लोग जा रही थी धाबे का बूत और चुड़ेल भैरो ट्रक का ड्राइवर है उसका हेलपर है लेखी दूर दूर तक वो अपना ट्रक लेकर समान पहुचाने जाते हैं आज भी समान लादा ट्रक लेकर जा रहे हैं लेखी भैरो से कहता है उस्ताद दोपेर के खाने का वक्त हो गया ठीक है, सामने कोई धाबा दिखे तो बता, रुखते हैं वहाँ आगे बढ़ते बढ़ते लेखी की नजरों में एक धाबा दिखता है उस्ताथ, सामने एक धाबा दिखाई दे रहा है, यही ट्रक रोक लो भैरो ट्रक रोकता है धाबे पर धाबा कुछ अजीब है कोई चूलहा नहीं जल रहा है कोई आदमी भी नहीं दिख रहा है कोई है कोई अवाज नहीं आती है लेखी जरा और जोर से हांक लगाता है अरे भाई कोई है अंदर हम खाना खाने आये है तब ही लेखी के गरदन के पास पीछे से अवाज आती है वो भी दबी और फसी हुई आवाज में इतनी उच्छी आवाज में बात मत करो हम यही हैं क्या चाहिए तुम है लेखी थोड़ा अचरत से याद करता है अब तक उसके पास तो क्या धाबे के आसपास भी कोई नहीं था यह अचानक से कहां से आ गया यहां तो कोई मुझे नहीं दिखा तुम अचानक से मेरे पीछे कैसे आ गया चुला भी नहीं जल रहा है तुम अपने काम से मतलब रखो खाने में क्या ला रहा है क्या मिलेगा तो चाहिए सब मिलेगा लेखी भैरों के पास आता है उस्ताद मुझे कुछ गणवर लगता है कुछ ऐसे खाने का नाम बोलता हूँ जो दाबों में नहीं मिलते बड़े बड़े होटिलों में मिलते होंगे वो खाना मैं सफनों में भी नहीं सोच सकता ये वो खाना दे नहीं पाएगा तो हम निकल लेंगे इस धावे में मुझे कुछ ठीक सा नहीं लग रहा है लेखी तब ऐसे ऐसे खाने का ओर्डर देता है जो उसे खुद पता नहीं होता है वो आदमी एक ओरत को आवाज लगाता है सबो भैरो और लेखी देखते हैं कि चूले के पास अचानक एक औरत दिखती है जो अब तक कहीं भी नहीं थी भैरो धीरे से लेखी से कहता है लक्षन कुछ ठीक नहीं दिख रहे रहे लेखी चल कट कर लेते हैं खाना तयार है खा कर जाओ भैरो और लेखी तोनों का मुझ खुला का खुला रह जाता है भैरो लेखी से फस्पसाते हुए बोलता है इसने हमारी मन की बात कैसे पढ़ ली बड़े होटलो वाला खाना भी बन गया वो भी अभी के अभी चुटकियों में उस्ताद मुझे तो डर लगने लगा है आदमी ने परोस्ते हुए बोला डरने की कोई बात नहीं है नल में हात मुदो लो खाना लग गया है भैरो और लेखी अबकी और भड़क जाते हैं सहमते हुए नल पर आते हैं नल खोलते हैं नल खुलते ही भैरो चीक कर पीछे आ जाता है नल से पानी के बदले खून निकल रहा होता है भैरो और लेखी के हाथ खून से लाल हो जाते हैं खून, खून वो आदमी आता है कहां से खून? नल से वो आदमी नल खूलता है कहां खून है ये पानी ही है चलो खाना खाओ भैरो और लेखी हैरत से देखते हैं सचमुच नल से पानी आ रहा है दोनों मन मार कर खाना खतम करते हैं तबी वो आदमी दो गलास लसी लाकर बोलता है तुम्हें हमारी तरफ से आज हमारा स्पेशल लसी फ्री दोनों गलास उठाकर जैसे ही लसी को पीने को होते हैं पूरा लसी खून में बदल जाता है दोनों गलास फेक कर चिलाते हैं खून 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 तबी ऑरत की आवाज आती है हाँ तुमने ठीक समझा ये खून ही है दोनों गर्दन गुमा कर देखते हैं, वहां कोई औरत या आदमी नहीं होता, बलकी एक चुडैल और एक प्रेत खड़ा हुआ होता है बड़े दिनों बाद आज इंसान का खून पियूंगी उस प्रेत के हाथ में एक चमकता हुआ खड़क होता है, वो उनकी तरफ आते हुए बोलता है इनको जिन्दा तब दूर में पून लेंगे चुडैल और प्रेत खूनकार तरीके से दोनों की तरफ बढ़ रहे होता है दोनों डर से बेहोश हो जाते है तभी बहुत से ट्रक की आवाज एक साथ आने लगती है ट्रक वाले आते हैं और उन्हें होश मेलाते है यहाँ से ढाबा कहा गया? उन दोनों चुडैल और प्रेत का ढाबा? एक ट्रक ड्राइवर कहता है तुम दोनों की जान बज गई भाई? यहाँ कोई ढाबा नहीं होता है वो दोनों चुडैल और प्रेत ट्रक वालों को जासा देकर मा डालते है इस बात को सुनकर भैरो और लेखी भगवान को प्रणाम करते हैं